Hello everyone, I am Trupti and welcome to NPC, the channel where you can learn all the concepts of physics. And आज हम important concept करने जा रहे हैं differentiation. Okay, आपके chapter three motion in a straight line में वेलोसिटी एंड स्पीड पढ़ने के पहले आपको ये मैथमेटिकल टूल जानना ज़रूरी है क्योंकि ये आपका नेक्स्ट पॉइंट में यूज़ होगा। ठीक है, स्पीड एंड वेलोसिटी के कॉन्सेप्ट में differentiation मैथमेटिकल टूल यूज़ होगा, इसीलिए पहले हम इससे कंप्लीट करते हैं, इस कॉन्सेप्ट को समझते हैं and then speed and velocity पर जाते हैं। ठीक है, टू मैथमेटिकल टूल्स हैं जनरली differentiation एंड इंटीग्रेशन। ये मैथमेटिक्स में ज़्यादा आप डीप में पढ़ेंगे बट फिजिक्स में आपको जो यूज़ होगा हम उतना ही देखेंगे differentiation एंड इंटीग्रेशन में। ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट उसके बेसिक फॉर्मूलेज हैं वो मैं आपको सिखाऊंगी एंड उस पर बेस्ड कुछ न्यूमेरिकल्स आज हम करेंगे। ठीक है, so first of all what is the meaning of this term differentiation. Differentiation का मतलब क्या है? ठीक है, आपने differentiation के कई सारे कॉन्सेप्ट पढ़े होंगे, कई सारे फॉर्मूले पढ़े होंगे, रटे होंगे और उन पे काफ़ी सारे क्वेश्चंस किए होंगे। ठीक है, मैथ्स में तो काफ़ी ज़्यादा चैप्टर्स हैं differentiation के, बट फिजिक्स में आप कहीं कहीं पर जो न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे उनमें differentiation यूज़ होगा। ठीक है, सो differentiation का एक्चुअल मीनिंग क्या होता है? तो बच्चा आपने सिंपली अगर आप एक ग्राफ प्लॉट करें, ठीक है, ग्राफ किस तरह से प्लॉट करते हैं ये तो आपको पता ही है। जैसे हमने x वर्सेस y, ठीक है, x वर्सेस y के बीच एक ग्राफ प्लॉट किया एंड फर्स्टली इनिशियली हमने एक स्ट्रेट लाइन ग्राफ लिया। ठीक है, इस ग्राफ में क्या होगा, अगर आप किसी पॉइंट पर, ये आपका स्ट्रेट लाइन ग्राफ है और इस स्ट्रेट लाइन के किसी भी पॉइंट पर आपको स्लोप निकालनी है, तो स्लोप कैसे निकाल सकते हैं आप? ठीक है, स्लोप कैसे निकालते हैं? सो अगर आप पॉइंट P पर स्लोप निकालना चाहें तो किस तरह से इससे एक टेंजेंट ड्रॉ कर दें। ठीक है, स्लोप क्या होता है? Slope is equals to tan theta. ठीक है, अगर आपके पास point P and point Q given है, ठीक है, इन दोनों के बीच में आपको स्लोप बताना है। ठीक है, टू पॉइंट्स के बीच में आपको स्लोप बताना है, तो कैसे बताएंगे? तो देखिए यहाँ पर P पॉइंट है, उसके कोऑर्डिनेट x के थ्रू क्या होंगे, तो देखिए आप ये आप ये वाला जो एक्सिस है ये आपका x है, तो हम पॉइंट P के लिए x की वैल्यू को x1 सपोज कर लेते हैं। ठीक है, पॉइंट Q के लिए हम x की वैल्यू को x2 सपोज कर लेते हैं। सिमिलरली फॉर y, y के लिए y1 एंड for Q this is y two. तो आप बता सकते हैं कि ये जो डिफरेंस है, ठीक है, ये हमने जो ट्रायंगल ड्रॉ किया है इसका डिफरेंस क्या होगा। सो यहाँ से यहाँ तक का जो डिफरेंस है, टोटल लेंथ पी से ये इसे आप ओरिजिन मान लें, सो क्यू से ओ का distance क्या है, टोटल एक्स है, मीन्स यहाँ सॉरी एक्स टू है, यहाँ से यहाँ तक का distance, एंड ये distance एक्स वन है। तो आप इजीली फाइंड कर सकते हैं difference between the P and Q point. ठीक है, ये पॉइंट का डिफरेंस क्या होगा, x two minus x one, and similarly for Y, ये पूरा लेंथ वाई टू है and this is y one, so this one is y two minus y one. Okay, clear. अब देखिए हमें यहाँ पर टू पॉइंट्स के बीच में स्लोप फाइंड करना है। ठीक है, स्लोप होता है टेन थीटा, और टेन थीटा की वैल्यू होती है परपेंडिकुलर अपॉन बेस। ठीक है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, इसीलिए हमने परपेंडिकुलर एक ट्रायंगल लिया, ट्रायंगल में ये एंगल थीटा हुआ। ठीक है, थीटा के सामने का जो पार्ट है this is the perpendicular and again part है वो क्या हो जाएगा बेस, और ये हाइपोटेनियस हो जाएगा। सो परपेंडिकुलर अपॉन बेस, परपेंडिकुलर क्या हुआ y two minus y one upon x two minus x one. तो आपको स्लोप मिला यहाँ पर, इस कंडीशन में स्लोप क्या मिला, slope is equals to y two minus y one upon x two minus x one. अब आप देखेंगे कि इस ग्राफ में आपके हर एक पॉइंट पर थीटा की वैल्यू सेम है। थीटा सेम है in the sense tan theta same होगा, टेन थीटा कांस्टेंट होगा। Okay, so here tan theta will be constant. Okay, तो आप इस स्लोप के, इस डायग्राम के या इस ग्राफ के हर एक पॉइंट पर इजीली स्लोप फाइंड कर सकते हैं। ठीक है, वैल्यू तो सेम ही आना है, y two minus y one की वैल्यू चेंज हो जाएगी और इधर x की वैल्यू चेंज हो जाएगी, बट थीटा की जो वैल्यू है वो सेम ही होगी। Tan theta always same in this situation. ठीक है, इस ग्राफ में आपका टेन थीटा सेम ही रहेगा, बट अगर आपके पास कुछ डिफरेंट सिचुएशन हो, ठीक है, कुछ डिफरेंट ग्राफ हो, ये स्ट्रेट लाइन ग्राफ था, स्ट्रेट लाइन ग्राफ में टेन थीटा की वैल्यू मीन स्लोप की वैल्यू क्या है आपकी कांस्टेंट। ठीक है, ये भी कांस्टेंट लिख सकते हैं आप।
बट अगर आपके पास इस तरह का कोई ग्राफ हो देन आप स्लोप कैसे फाइंड करेंगे, ठीक है। ये, ये ग्राफ हो, अब इसमें क्या हो, हो रहा है आपका, this is X axis and this is Y axis. आप पॉइंट पी यहाँ कंसिडर कर लें, ठीक है, यहाँ, यहाँ आपने P and Q point consider किया और उसके थ्रू आपने एक ट्रायंगल ड्रॉ किया। ट्रायंगल ड्रॉ करने के बाद ही आप स्लोप को फाइंड कर सकते हैं, क्योंकि स्लोप इज इक्वल्स टू होता है टेन थीटा, ठीक है। ट्रायंगल ड्रॉ किया, यहाँ से टेन थीटा की वैल्यूज आपने फाइंड आउट किए। अब यहाँ पर आपको टेन थीटा निकालना है, मीन्स स्लोप निकालना है, ठीक है। स्लोप मीन्स टेन थीटा और tan theta means tangent draw करना है, ठीक है, परपेंडिकुलर लाइन को ड्रॉ करना। पी एंड क्यू है यहाँ पर, यहाँ पर पॉइंट पी पर अगर आप टेंजेंट ड्रॉ करेंगे, टेन थीटा निकालेंगे तो ये इस तरह का कुछ सिचुएशन आएगा, ठीक है। और यहाँ से एक्स एक्सिस से जो एंगल होगा वो थीटा, ठीक है। यहाँ पर भी आपको एक्स एक्सिस के थ्रू ही एंगल फाइंड आउट करना है, ठीक है। यहाँ पर एक्स एक्सिस के साथ ही आपने थीटा फाइंड आउट कर किया है, ठीक है। अगर आप वाई एक्सिस के साथ में करेंगे तो ये कंडीशन चेंज हो जाएगी, ठीक है। ये एक्स वाला जो पार्ट है वो ऊपर चला जाएगा, वाई वाला पार्ट नीचे आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पर हमने क्या किया, एक्स के साथ एंगल यहाँ पॉइंट पी पर थीटा हुआ। अब सिमिलरली पॉइंट क्यू के लिए अगर आप टेंजेंट ड्रॉ करें, ठीक है, स्लोप फाइंड करें तो कुछ इस तरह से आएगा। And here is the angle theta, ठीक है। इसे थीटा वन कंसिडर कर लेते हैं, इसे थीटा टू। क्यों? क्योंकि आप देख पा रहे हैं कि जैसे जैसे आप पॉइंट्स आगे लेते जा रहे हैं थीटा की वैल्यू चेंज होती जा रही है। एंड इनडायरेक्टली आप सोचें तो theta will be increases in this situation, ठीक है। थीटा इंक्रीज होगा then tan theta will be also increases, tan theta भी इंक्रीज होगा क्योंकि थीटा की वैल्यू के इंक्रीज के साथ, इंक्रीमेंट के साथ टेन थीटा की वैल्यू इंक्रीज होती है। तो यहाँ theta one, theta two and against और कोई पॉइंट ले थीटा थ्री, तो ये क्या हो रहा है, थीटा की वैल्यू यहाँ चेंज हो रही है, मीन्स कांस्टेंट नहीं है, थीटा वेरिएबल है। थीटा क्या है यहाँ, वेरिएबल, थीटा इज वेरिएबल या टेन थीटा इज वेरिएबल। तो सिचुएशन में आप स्लोप कैसे फाइंड करेंगे, क्योंकि स्लोप फाइंड करने के लिए आपको क्या करना होगा, टू पॉइंट्स के बीच में, जैसे ये आपने point P and Q, point P and Q के बीच में ये ओनली वन लाइन ड्रॉ हुई है, ठीक है। वन लाइन के थ्रू आपने एक एंगल ड्रॉ किया और वहां पर टेन थीटा फाइंड आउट किया। बट यहाँ तो ये लाइंस एक दूसरे को कट कर रही हैं, ठीक है। पॉइंट P के लिए लाइन देखें तो आप ये है, एंड पॉइंट Q के लिए देखें तो ये वाली लाइन है। अब दोनों लाइंस एक दूसरे को कट कर रही हैं, इसका मतलब यहाँ ट्रायंगल ड्रॉ नहीं हो सकता, इस सिचुएशन में ट्रायंगल ड्रॉ नहीं हो सकता। देन हम क्या करें, ठीक है, प्रॉब्लम क्रिएट हो गई कि हम ट्रायंगल को कैसे ड्रॉ करें कि आपका टेन थीटा स्लोप निकल जाए, ठीक है। एक सोल्यूशन है इस प्रॉब्लम का, ठीक है। कैसे, देखिए हम इस तरह से भी ले सकते हैं x वर्सेस वाई के बीच में, और ये आपका स्लोप है। हम क्या करते हैं, या तो पॉइंट P को Q के पास ले जाए, काफ़ी ज़्यादा पास, इस तरह से कि ये जो दोनों लाइंस हैं वो एक दूसरे को टच करे, कट नहीं करे, ठीक है। मेरी बातों को ध्यान से सुनिएगा, ये जो दोनों लाइंस एक दूसरे को कट कर रही हैं, कट कर रहे हैं, इसका मतलब है यहाँ पर एंगल ड्रॉ नहीं हो सकता। बट एंगल ड्रॉ करने के लिए आपको क्या करना होगा, दोनों पॉइंट्स से टच करती हुई एक लाइन ड्रॉ करना होगा, ठीक है। तो या तो आप Q पॉइंट को P के पास ले लें, काफ़ी ज़्यादा पास लेना है आपको, ठीक है, या फिर P पॉइंट को Q के पास ले लें, ठीक है। तो हम क्या करते हैं कि Q को आप थोड़ा सा नज़दीक लाते हैं P के, ठीक है, P एंड ये आपका बहुत बहुत पास में Q, Q इस तरह से लेते हैं कि अगर आप इसे पे टेंजेंट ड्रॉ करें, स्लोप ड्रॉ करें, तो क्या होगा, ये जो लाइन है सेम लाइन होगा, ठीक है। P एंड Q से जो टेंजेंट ड्रॉ होगा, this is the same line, okay. अब यहाँ से इस कंडीशन में आप देखेंगे कि एक छोटा सा ट्रायंगल ड्रॉ हो रहा है इस तरह से, ठीक है। इसको अगर आप मैग्नीफाई करें तो ये इस तरह से आपको एक ट्रायंगल मिला है P एंड Q, ये काफ़ी ज़्यादा पास है, काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस उसके बीच में, मीन्स आप अप्रोक्स मान सकते हैं ज़ीरो, बट एग्जैक्टली ज़ीरो नहीं है, ठीक है, P एंड Q। अब यहाँ ये वाला जो पार्ट है ये क्या होगा आपका, क्या होगा, y two minus y one, बस इसी कंडीशन को आप लेके चलेंगे, और okay, and x two minus x one. But इस कंडीशन में क्या होगा, जब P and Q is very very near to each other, इस कंडीशन में क्या होगा, y two minus y one, y one is approximately zero, ठीक है, नॉट एग्जैक्टली, ठीक है, अप्रोक्स बोल रहे हैं आपको। P एंड Q, Q के ऊपर P को नहीं चढ़ाना है, बहुत बहुत पास रखना है, और इतना पास कि दोनों का जो डिफरेंस है वो ज़ीरो के अप्रोक्स हो जाए, ठीक है, ज़ीरो के इक्वल नहीं आना है आपको, अप्रोक्सली, ठीक है। So y two minus y one tends to zero, इस सिचुएशन में काफ़ी ज़्यादा स्मॉल वैल्यू के लिए हम एक नया टर्म इंट्रोड्यूस करते हैं डी एक्स, ये सॉरी वाई के लिए कर रहे हैं तो डी वाई हो जाएगा, ठीक है।
Similarly for x two minus x one, ये भी काफ़ी स्मॉल distance होगा, सो ये टेंड्स टू ज़ीरो। एंड जब काफ़ी ज़्यादा स्मॉल distance है x के रिस्पेक्ट में, सो इससे आप डी एक्स कंसिडर करेंगे। ओके, सो हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ y two minus y one के प्लेस पे आप डी वाई ले लें एंड यहाँ डी एक्स, तो आपको टेन थीटा या स्लोप का एक नया फॉर्मूला मिला। Tan theta is equals to क्या हुआ, perpendicular upon base. So perpendicular क्या है, d y and this is d x. यही differentiation है। Differentiation का एक्चुअल मीनिंग है स्मॉलेस्ट वैल्यू। ठीक है, हमने स्मॉल छोटे छोटे ट्राइंगल कट कर लिए यहाँ से और इन सभी की वैल्यूज को आप स्लोप के थ्रू डिफाइन कर सकते हैं। तो स्लोप मिला आपको d y by d x किस कंडीशन में, जब इस ग्राफ में इस तरह से कर्व हो, देन आपको एवरी पॉइंट पर क्या चाहिए, टेन थीटा या स्लोप चाहिए। तो आप सभी पॉइंट्स के लिए छोटे छोटे पॉइंट्स आप कंसिडर कर ले और यहाँ से d y by d x इस तरह से स्लोप फाइंड कर ले। ये क्या है, हर एक पॉइंट पे स्लोप आपका डिफरेंट आएगा क्योंकि ये वेरिएबल टर्म है, बट यहाँ थीटा वैल्यू सेम है, सो यहाँ पर आपका स्लोप कांस्टेंट होगा। तो d y by d x, यही इसी को बोलते हैं आप डेरिवेटिव ऑफ एक्स। ठीक है, इसे आप इस तरह से भी बोल सकते हैं derivative of y with respect to x. ठीक है, मीन्स y का आपने differentiation किया विथ रिस्पेक्ट टू x तो आपको एक स्लोप मिलेगा। ठीक है, उसी को बोलते हैं आप टेन थीटा। इतनी बात समझ में आई आपको differentiation का एक्चुअल मीनिंग क्या होता है। ओके, differentiation का एक्चुअल मीनिंग जो होता है स्मॉलेस्ट वैल्यूज को आपको फाइंड करना है differentiation के थ्रू समझा। ठीक है, अब differentiation को करने के लिए कुछ मैथमेटिकल फॉर्मूलेज हैं, ठीक है, जिनको आपको फॉलो करना है, जिनको आपको लर्न करना है और उसके बेसिस पे काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स आपके सॉल्व हो जाएंगे। ठीक है, so let's have a look. Okay, important formulas. First one is d by d x constant. ठीक है, आप कांस्टेंट टर्म ले लें के, वाई के प्लेस पे आपका डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज होंगी। ठीक है, सो वाई के प्लेस पे अगर आप कुछ कांस्टेंट लें और उसका एक्स के रिस्पेक्ट में differentiation करें तो हमेशा ज़ीरो होगा। ठीक है, अब जैसे आपने फाइव लिख दिया यहाँ पर d y by d x five, ये कांस्टेंट टर्म है, इसका differentiation क्या हो जाएगा, ज़ीरो। ठीक है, And d by d x, x की पावर अगर एन हो, ठीक है, तो इसका differentiation क्या होगा, पावर आगे आ जाएगा, ठीक है, पावर फॉरवर्ड हो जाएगा, एन एक्स की पावर, और यहाँ क्या हो जाएगा, माइनस वन, ठीक है, पावर में माइनस वन हो जाएगा, पावर पहले फॉरवर्ड, फॉरवर्ड हो जाएगा एंड देन माइनस वन होगा, ठीक है। Again d by d x sine x, ठीक है, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन ले लेते हैं, साइन एक्स का कॉस एक्स होता है, d by d x cos x, cos x का साइन एक्स होता है बट माइनस में, ठीक है, minus. Again t d by d x tan x ले लें, सो टेन एक्स क्या होगा, sec square x. Okay, six ले लें डी बाई डी एक्स, अभी इनके रिवर्स फंक्शन ले लें, ठीक है, साइन एक्स का क्या होता है, cosec x, so cosec x का होता है minus cot x into cosec x. Okay, seventh ले लें d by d x cos का opposite, opposite sec x, so sec x is equals to sec x tan x, d by d x cot x, okay, cot x का माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स, ठीक है, ये हमने ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन ले लिया। Now d by d x log x, log x का वन बाई एक्स होता है, and d by d x e की power x, exponential of x क्या होगा, ई की पावर एक्स, ठीक है, सेम वही आ जाएगा आपका। And d by d x अगर आपके पास ओनली एक्स हो, ठीक है, तो पावर क्या हो जाएगा, फॉरवर्ड मीन्स आगे वन हो जाएगा, एंड पावर वन माइनस वन तो जीरो होगा, पावर एक्स की पावर जीरो मीन्स वन, सो इसका आंसर हो जाएगा आपका one. Okay, next d by d x, अगर इस तरह की सिचुएशन हो u plus minus v, then d by d x u plus minus d by d x v होगा। Okay, d by d x u into v हो, देन क्या होगा, सो फर्स्ट आपका term as it is, second का differentiation कर दीजिए विद रिस्पेक्ट टू एक्स, जो भी आपका यहाँ पर वेरिएबल हो, and second as it is first का differentiation. Clear. 14 d by d x Now u by v हो, देन देखिए v as it is d u by d x, ठीक है। आपको क्या लेना है, डिनोमिनेटर लेना है पहले, ठीक है, एज इट इज लिखा, फिर न्यूमरेटर का डिफरेंशियल कर दिया, minus u as it is होगा and d v by d x हो जाएगा, एंड होल अपॉन में क्या हो जाएगा, वी स्क्वायर, ओके, जो डिनोमिनेटर में है उसका स्क्वायर। ओके, नाउ एक और कंडीशन, इसे चेन रूल बोलते हैं, डी बाई डी एक्स। अगर d y by d x हो और आपका किसी और टर्म में हो u, so d u by d x होगा, sorry d y by d x, and यहाँ विथ रिस्पेक्ट टू आपको अगेन दूसरा क्वांटिटी लेना है, so d u into d u by d x. इस तरह से भी आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं फॉर्मूलेस को। ओके, सो ये आपके कुछ बेसिक फॉर्मूले हैं differentiation के जो कि आपको लर्न करना है और यही फॉर्मूलेज आपके यूज होंगे न्यूमेरिकल्स में, ठीक है। अब इन पे बेसिस कुछ एग्जाम्पल्स करते हैं, सिंपल से एग्जाम्पल्स हैं। Example number first, y is equals to x की power five. Okay, y is equals to x की पावर फाइव का differentiation करना है आपको। सो सोल्यूशन होगा आपका d y by d x, y की वैल्यू क्या है आपकी, x की पावर फाइव। ओके, x की पावर फाइव है, सो फाइव एक्स की पावर फाइव माइनस वन हो जाएगा, ठीक है, तो फोर हो, डायरेक्टली आपने कर दिया। अगेन नेक्स्ट एग्जाम्पल है y is equals to sin x। Okay, sin x का तो फॉर्मूला ही हमने लर्न किया है, d y by d x, y के प्लेस पे आप sin x पुट कर दें, तो sin x का फॉर्मूला क्या होता है, cos x। ओके, एंड इसी तरह से अगर आपके पास sin x plus cos x इस तरह से हो सिचुएशन, देन क्या होगा, d y by d x, और डायरेक्टली आपको ऐड करना है, d by d x sin x plus cos x। Sin x का क्या होगा, इस तरह से आप इसे कर लें, sin x sin x plus d by d x cos x। Okay, sin x का cos x होता है differentiation एंड cos x का minus sin x। Clear. Now next example, y is equals to E की power x into log x ले लें, ठीक है, मल्टीप्लिकेशन में हो गया। So d y by d x first as it is, second का differentiation log x and second as it is first का differentiation d y by d x e to the power x. Okay, so e power x log x का क्या होता है one by x and log x e power x. Okay, so ये आपका d y by d x हुआ। Clear. Next example, y is equals to x की power three plus four by root x minus minus three by x square. ठीक है, इस तरह से आपका एक क्वेश्चन है। तो इसका सॉल्यूशन क्या होगा? फर्स्ट तो आप पहले इसे ठीक से अरेंज कर लें। Y is equals to x की पावर थ्री प्लस फोर, यहाँ x की पावर वन बाई टू हो जाएगा, ठीक है, हाफ, तो हाफ ऊपर जाएगा तो x की पावर माइनस हाफ होगा, माइनस थ्री x की पावर माइनस टू। अब इसे differentiation कर लें, d y by d x, d by d x, x की पावर थ्री का पहले differentiation, then d by d x four x की power minus one by two and three d by d x x की पावर माइनस टू। ठीक है, कांस्टेंट तो बाहर आ जाता है। यहाँ थ्री एक्स की पावर टू पावर फॉरवर्ड हो जाती है, वन माइनस होगा, ठीक है, यहाँ फोर कांस्टेंट हम बाहर आ जाता है एंड हाफ एक्स की power minus one by two and minus one minus three by two हुआ। Okay, and here three d by d x यहाँ होगा माइनस टू एंड एक्स की power minus two minus one, so minus three. Clear. Three x square minus two से फोर कैंसिल हुआ, माइनस टू एक्स की power minus three by two, तो इसे आप इस तरह से लिख सकते हैं एक्स रूट एक्स, ठीक है, one and one plus one by two, so three by two and minus है, सो हमने इसके अपॉन में कर दिया एंड माइनस माइनस यहाँ प्लस हो जाएगा, थ्री टू ज़ा सिक्स एक्स की power three, so one by x की पावर थ्री हो गया, ठीक है। So this is your answer. Clear. One by one step by step आप differentiation को फॉलो करेंगे तो इजीली आपके न्यूमेरिकल सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं, y is equals to x की power three upon sine x, ठीक है। सो अपॉन में अगर वैल्यूज हो so d y by d x, sine x as it is हो जाएगा एंड इसका differentiation हो जाएगा d by d x x cube sorry x की पावर थ्री का differentiation minus x power three as it is d by d x sine x. Okay, and sine x की पावर स्क्वायर, ठीक है, यस टू साइन एक्स, यहाँ थ्री एक्स की पावर टू माइनस एक्स की पावर थ्री साइन एक्स का क्या होगा कॉस एक्स, differentiation क्या होता है साइन एक्स का cos x, and here sine square x. Okay, so three x square sine x minus x cube cos x, okay, and here sine square x. This is your answer dy by dx. तो इस तरह से आप स्टेप बाय स्टेप सारे क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। ओके, आज के लिए इतना ही। कुछ एग्जांपल्स हमने बेसिक एग्जांपल्स देखे differentiation के। अब हम नेक्स्ट वीडियो इंटीग्रेशन लेकर आएंगे and then speed and velocity. Okay, till then keep watching, keep learning. Thank you so much.